तो फाइनली Deadpool 3 जिसका official title Deadpool and Wolverine दिया गया है, उसका टीजर फैंस के लिए रिलीज कर दिया गया। तो हम लोग बिना डिले किए चलो डुबकी लगाते हैं इसके ब्रेकडाउन में। वैसे यहाँ ब्रेकडाउन से पहले बता दूं कि इसका ये एक ऑफिशियल पोस्टर भी रिलीज किया गया है और साथ ही ऐसे कई पोस्टर्स आप मेरे वेबसाइट drapster.com से परचेस कर सकते हो। इवन कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। चलो टीजर पे आए तो इसकी शुरुआत होती है Deadpool के बर्थडे के साथ, जहां हम Deadpool 1 एंड 2 में दिखे कई फैमिलियर कैरेक्टर्स को साथ में देखते हैं। ये दाढ़ी वाला बक है, then Shatterstar, Dopinder and Colossus तीनों साथ में खड़े हैं। वैसे इनके पीछे आप एक Deadpool का मास्क एंड एक फंको पॉप भी स्पॉट कर सकते हो। देन हम नेगासोनिक टीनेज वॉरहेड और यूकियो को साथ में देखते हैं और फिर वनेसा और ब्लाइंड एल को भी आप यहाँ स्पॉट कर सकते हो। बट यहाँ इंटरेस्टिंग है Deadpool का विग के साथ लुक। हाँ, इसके बारे में देखना बहुत ही अजीब लगता है, बट ये रेफरेंस हो सकता है Deadpool versus Black Swan comic book का, जहां इस कैरेक्टर का लुक कुछ ऐसा ही था। मतलब Deadpool वहां बालों के साथ दिखा था। यहीं पर टीवीए के एजेंट्स पहुंच जाते हैं और Deadpool को अपने साथ लेकर चले जाते हैं। अब जो लोग नर्डी न्यूज फॉलो करते होंगे उनको ये बात पहले से पता होगी, यहाँ जो एजेंट्स दिखे हैं उनके concept art and even set के कुछ फोटोज भी पहले रिवील हो चुके थे, जो कि मैंने नर्डी न्यूज में बताया ही था। इसके बाद Deadpool टीवीए में होता है एंड हमें सिमिलर वही वाइब मिलती है जब लोकी टीवीए में पकड़ा गया था। वहां भी लोकी को जब पकड़ा गया था तो उसके साथ इंटरोगेशन हुआ था, उसको उनके साथ काम करने का ऑफर किया गया था एंड कुछ कुछ फुटेजेस दिखाए गए थे। सेम वे में यहाँ इसका इंटरोगेशन चल रहा है, एमसीयू के मूवीज के कुछ फुटेज इसको दिखाए गए हैं और ये पूरा सीक्वेंस काफी वही लोकी से सिमिलर लग रहा है। बाय द वे यहाँ जो मोबियस के जैसा जो एजेंट आपको दिख रहा है उसका नाम पैराडॉक्स है एंड जैसा मोबियस ने लोकी को रिक्रूट किया था वैसे ही यहाँ पैराडॉक्स Deadpool को रिक्रूट करेगा। वैसे ये भी बता दो कि ये जो पैराडॉक्स का कैरेक्टर है इवन कॉमिक बुक्स में भी एग्जिस्ट करता है। वैसे यहाँ ये भी क्वेश्चन आता है कि भाई ये टीवीए कौन सा है, एंड अगर इस वाले सीन पे ध्यान दोगे तो वॉल पर टाइमलाइंस बने हुए हैं एंड क्लियरली यहाँ सिंगल टाइमलाइन तो नहीं है, विच मीन्स कि ये लोकी का टीवीए का वर्जन है, एक अपग्रेडेड वर्जन है। वैसे यहाँ Deadpool को जो एमसीयू के सीन्स दिखाए जाते हैं उनमें से पहले दो तो एज ऑफ अल्ट्रॉन के हैं एंड थर्ड वाला ऑब्वियसली थॉर रैग्नारोक का है। बट इंटरेस्टिंग मुझे यहाँ ये लगा कि नीचे मॉनिटर में दिख रहा Deadpool जो कि कोट पहने हुए है और ऐसा ही सिमिलर लुक रायन रेनॉल्ड्स ने 2016 में अपने ट्विटर पे भी शेयर किया था और Deadpool कॉमिक्स में भी इस लुक में कई बार दिख चुका है। एक तरह से उसका ये एक पॉपुलर लुक है। आगे के शॉट्स में भी हमें और भी कई सारे डिटेल्स मिलते हैं, जैसे इस शॉट में आप डेजर्ट में कुछ व्हीकल्स को जाता हुआ देख सकते हो। सेट फोटो से हमें पता है कि यहाँ एक रेड स्कल की कार, फैंटास्टिक फोर की कार, मून नाइट में दिखा कपकेक, ये तीनों यहाँ दिखने वाले हैं। देन यहाँ एक टकला कैरेक्टर दिखता है, टू बी एग्जैक्ट टकली, क्योंकि ये कोई और नहीं बल्कि कॉमिक से कैसेंड्रा नोवा होने वाली है। शॉर्ट में बताऊं तो ये प्रोफेसर एक्स की एविल ट्विन सिस्टर है एंड मोस्टली इस मूवी की मेन विलन भी। यहीं पर हम इवन वुल्वरीन को भी व्हाइट टक्सीडो में पीछे से देखते हैं एंड वुल्वरीन का व्हाइट टक्सीडो वाला लुक कॉमिक्स में भी बहुत ज्यादा पॉपुलर है। I am sure आपने कभी ना कभी ये लुक जरूर देखा होगा। देन यहीं पर हमें एक और इंटरेस्टिंग सीक्वेंस दिखा जहां आप Deadpool को कुछ मिनट्स मैन की मार कुटाई करता हुआ देख सकते हो।
इंटरेस्टिंगली ये वही लोकेशन है जहां एज ऑफ अल्ट्रॉन में अवेंजर्स की फाइट हुई थी और थोड़ी देर पहले सेम इसी लोकेशन की फुटेज भी उसको दिखाई गई थी। तो हाँ, एमसीयू एंड फॉक्स के यूनिवर्स वाले कई सारे फेमस लोकेशन की रिविजिट करते हुए हमें यहाँ Deadpool दिखने वाला है। एंड एज एक्सपेक्टेड Deadpool किसी के अंडर रिक्रूट होने से रहा तो ऑब्वियसली उसको प्रून कर दिया जाएगा और वो पहुंचेगा वॉइड में। इसी वॉइड में इसके कई सारे एक्शन सीक्वेंस होने वाले हैं। आप इवन ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स का लोगो भी यहाँ गिरा हुआ देख सकते हो। यहीं वुल्वरीन एंड Deadpool एक दूसरे से मिलेंगे और इन दोनों के बीच एक मस्त एक्शन सीक्वेंस होगा। फिर फॉक्स के दूसरे कैरेक्टर्स भी हमें यहाँ देखने को मिलेंगे, जैसे कि एक्समैन की मूवीज में दिखा हुआ सेबर टूथ एंड टोड। ये दोनों ही कैरेक्टर हमें यहाँ दिखने वाले हैं। इन दोनों की फाइट सीक्वेंस होने वाली है। कह सकते हो कि ये जो पूरा सीक्वेंस होगा वो Deadpool kills the Marvel universe से इंस्पायर्ड होकर Deadpool kills the Fox universe हो सकता है। इसके बाद कई सारे एक्शन सीक्वेंस के बीच हम पायरो के कैरेक्टर को भी देखते हैं। अब एक्समैन की मूवी देखे होगे तो इस कैरेक्टर को पहचानती होगी। वहां पायरो एक्समैन की तीन मूवीज में ऑलरेडी दिख चुका है एंड फाइनली यहाँ ये कैरेक्टर फिर से रिटर्न कर रहा है। वैसे इन्हीं सारे एक्शन सीक्वेंस के बीच हमें ये एक बंदा दिखता है जिसको लेकर I am sure बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहीं ये डॉक्टर डूम तो नहीं, लेकिन हाँ ये श्योर हो जाओ कि ये डॉक्टर डूम नहीं होने वाला। भाई उतने बड़े विलेन को इतने हल्के फुल्के स्टाइल में नहीं दिखाया जाएगा। पर हाँ, टीजर के एंडिंग में एक डॉक्टर डूम का रेफरेंस जरूर है जिसपे मैं थोड़ी देर में आता हूँ। देन ये वाला सीन आपको फॉर श्योर Deadpool के फर्स्ट मूवी की याद दिला देगा। एंड इन द एंड हमें मिलता है मनी शॉट, जहां हम Deadpool के सामने वुल्वरीन को देखते हैं। वुल्वरीन को बस थोड़ा सा टीज किया गया है एंड वो अपने येलो सूट में रिटर्न कर रहा है। इस सूट को बहुत पहले वुल्वरीन की मूवी में ऑलरेडी टीज किया गया था, लेकिन कभी हमने ऑन स्क्रीन इसे बड़े पर्दे पे नहीं देखा। लेकिन इससे भी इंटरेस्टिंग डिटेल है कि यहाँ Deadpool के बगल में एक कॉमिक बुक गिरी हुई है एंड ये कोई और कॉमिक बुक नहीं बल्कि सीक्रेट वॉर्स की इशू नंबर फाइव है, जिसके कवर पे बियॉन्डर एंड डॉक्टर डूम थे। अब ये चीज यहाँ टीज करना एक्साइटमेंट को सही में नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा देता है। पर हाँ, ऑब्वियसली ये अपकमिंग सीक्रेट वॉर्स मूवी का एक टीज होगा एंड मे बी हमें वहां डॉक्टर डूम की एंट्री भी मिल जाएगी। पर हाँ, मुझे नहीं लगता कि डॉक्टर डूम की एंट्री Deadpool 3 में होने वाली है। वैसे यहाँ कई लोग पूछ रहे होंगे कि टीवीए वालों ने इन दोनों को क्यों पकड़ा है, तो भाई दोनों ही कैरेक्टर्स ऑलरेडी टाइम ट्रैवल कर चुके हैं। वुल्वरीन ने डेज ऑफ फ्यूचर पास्ट में ऐसा किया था और Deadpool 2 में अपने Deadpool ने, तो ये एक मेजर रीजन हो सकता है टीवीए का ये सब में इन्वॉल्व होने का। तो हाँ, ये थे सारे डिटेल्स जो कि मैंने नोटिस किए Deadpool 3 के टीजर में। इफ आपने कुछ और नोटिस किया होगा या मुझसे कोई डिटेल मिस हो गई हो तो वो कमेंट में जरूर बताना। लेटेस्ट नडी न्यूज देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और Deadpool से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स आए हैं सबको जानने के लिए नीचे वाली। मैं मिलता हूं फिर से आपको किसी और वीडियो में। टिल then बी देसी बी नर्ड।